बंगाल की खाड़ी से उठा चक्रवाती तूफान दाना अब एक गंभीर चक्रवाती तूफान का रूप ले चुका है। ये गंभीर चक्रवाती तूफान 24 अक्टूबर की रात्रि या 25 अक्टूबर की सुबह को Puri और सागर द्वीप के बीच Odisha और पश्चिम बंगाल के तटों को पार करेगा, जिसकी गति 100 से 110 किलोमीटर प्रति घंटे और झोंकों के साथ 120 किलोमीटर प्रति घंटे हो सकती है। इसका असर बिहार के कई जिलों में देखने को मिलने भी लगा है। देर रात से ही मधेपुरा, किशनगंज, जमुई, कटिहार सहित झारखंड से सटे बिहार के जिलों में तेज हवा और हल्की बारिश हो रही है। पटना स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक एस के पटेल के अनुसार इस गंभीर चक्रवाती तूफान का असर अब बिहार में दिखने लगा है। आज रात्रि से इसके असर में बढ़ोतरी होगी। विशेषकर झारखंड से सटे जिलों के लोगों को सावधानी बरतने की सलाह दी जाती है। इस तूफान के असर को देखते हुए आज राजधानी पटना सहित 20 जिलों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। गंभीर चक्रवाती तूफान का प्रभाव आज की रात्रि और 25 अक्टूबर की सुबह को बिहार के पूर्वी भाग यानी कि सुपौल, अररिया, किशनगंज, सहरसा, मधेपुरा, पूर्णिया, कटिहार एवं दक्षिण बिहार के झारखंड से सटे जिलों विशेषकर भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर, शेखपुरा, नालंदा, जहानाबाद, लखीसराय, नवादा, गया में मेघ गर्जन और वज्रपात के साथ तेज हवा चलने की संभावना है, जिसकी गति झोंकों के साथ 40 किलोमीटर प्रति घंटे रहने की संभावना है। साथ ही आज से 26 अक्टूबर के दौरान दक्षिण बिहार एवं पूर्वी बिहार के जिलों में कुछ स्थानों एवं शेष भाग के एक या दो स्थानों में हल्के से मध्यम वर्षा की भी संभावना है। आज यानी कि 24 अक्टूबर को सुपौल, अररिया, किशनगंज, सहरसा, मधेपुरा, पूर्णिया, कटिहार, भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगड़िया जिलों के कुछ स्थानों पर मध्यम स्तर की वर्षा होने का पूर्वानुमान है। इसके अलावा शेष सभी जिलों के एक या दो जगहों पर हल्की बारिश हो सकती है। गंभीर चक्रवाती तूफान को देखते हुए आज राजधानी पटना सहित 20 जिलों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस तूफान का असर सिर्फ तेज हवा और बारिश के रूप में ही नहीं, बल्कि तापमान में गिरावट के रूप में भी दिखाई देगा। वैज्ञानिक एस के पटेल के अनुसार कल से दिन के तापमान में भी दो से तीन डिग्री सेल्सियस की गिरावट होने की संभावना है। आज और कल बिहार के 20 जिलों में तेज हवा चलती रहेगी। आज बिहार का अधिकतम तापमान 30 से 32 डिग्री सेल्सियस और रात का न्यूनतम तापमान 20 से 22 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है। पटना से local18 के लिए सच्चिदानंद की ये रिपोर्ट।
बंगाल की खाड़ी।